आज का व्यंजन अत्यंत सरल, विख्यात एवं लोकप्रिय व्यंजन है, जो कि आपको उत्तर भारत के लगभग सभी ढाबों एवं रेस्तरां में मिल जाएगा। तो आज प्रस्तुत है Tawa Chicken. इसकी सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसे लोहे के तवे पर धीमी आंच पर इत्मीनान से पकाया जाता है, जिससे कि मसालों का स्वाद उभर कर आता है और यह व्यंजन आपकी स्वाद कलिकाओं में अपनी उपस्थिति सदैव के लिए दर्ज करा लेता है। तो चलिए बनाते हैं आज Tawa Chicken इस विधि से। आपसे निवेदन है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के चिन्ह को स्पर्श करें ताकि नए व्यंजनों के प्रकाशन की जानकारी आप तक अविलंब पहुंचती रहे। यह 250 ग्राम हड्डी रहित मुर्ग का मांस है, जिसे हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। यह एक छोटा टुकड़ा अदरक एवं 8 से 10 लहसुन की कलियां हैं। इन्हें बारीक काट लेते हैं। यह तीन मध्यम आकार के टमाटर एवं एक बड़े आकार की प्याज है। इन्हें साधारणतया काट लेते हैं। प्याज और टमाटर को एक प्रेशर कुकर में पलटते हैं। 10 से 12 काली मिर्च सम्मिलित करते हैं। 3 से 4 लौंग डालते हैं। 1 कप पानी इसमें सम्मिलित करते हैं। अब मध्यम आंच पर 4 से 6 सीटियां लगाकर इसे अच्छी तरह गला लेते हैं। आप चाहें तो सामान्य तरीके से इन्हें 15 से 20 मिनट उबालकर भी पका सकते हैं, परंतु हम इन्हें पूर्णतया गलाना चाहते हैं, इसलिए प्रेशर कुकर का उपयोग कर रहे हैं। टमाटर और प्याज गल चुके हैं। अब हमें इन्हें बारीक पीसना है। इनको पीसकर बारीक मिश्रण बना लेते हैं। Tawa Chicken एक तवे पर पकने वाला व्यंजन है, जिसके मसालों के सारे अवयव अच्छी तरह से पिसे होने चाहिए, क्योंकि इसे ढककर नहीं पकाया जा सकता और ऐसा ना करने से सामग्री अच्छी तरह गलेगी नहीं। Tawa Chicken घर पर पकाने के लिए हम यह भारी Cast Iron का पैन प्रयोग कर रहे हैं, क्योंकि हमारे आम घरों में उपलब्ध लोहे के तवे में Tawa Chicken बनाना अनुकूल नहीं है, क्योंकि हमारा तवा ढाबे के तवे की अपेक्षा अत्यंत छोटा होता है।
उनके तवे का व्यास लगभग ढाई फुट होता है, जिसके बीचों बीच वह सामग्री को भूनते हैं और वह तवे से बाहर नहीं गिरती। तो आप उपलब्धता के अनुसार लोहे का पैन अथवा कढ़ाई उपयोग कर सकते हैं, पर नियम यह है कि इसकी तली लोहे के तवे की तरह ही मोटी होनी चाहिए, अर्थात हमारा बर्तन भारी तली का होना चाहिए। गर्म तवे पर दो बड़ी चम्मच तेल डालते हैं। मैंने सरसों का तेल उपयोग किया है, पर आप अपनी रुचि एवं स्वास्थ्य के अनुकूल कोई अन्य तेल भी उपयोग कर सकते हैं। इसमें एक तेज पत्ता एवं एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का डालकर कुछ क्षण भूनते हैं। अब बारीक कटे हुए अदरक एवं लहसुन गर्म तेल में सम्मिलित करते हैं। अदरक और लहसुन को भूनकर सुनहरा कर लेते हैं। अब इसमें मुर्ग का मांस सम्मिलित करते हैं। इसे अदरक और लहसुन के साथ अच्छे से मिलाकर मध्यम आंच पर तीन से पाँच मिनट भूनते हैं। पाँच मिनट उपरांत आंच धीमी कर देते हैं तथा इसमें मसाले सम्मिलित करते हैं। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा बड़ा चम्मच अथवा स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच Garam Masala powder, एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च का पाउडर एवं स्वादानुसार नमक इसमें सम्मिलित करते हैं। सबको अच्छे से मिलाते हैं। अब मुर्ग को मसालों के साथ धीमी आंच पर पाँच से सात मिनट भूनते हैं, पर करछी चलाते रहते हैं ताकि सारी सामग्री समान रूप से भुने एवं जले नहीं। मसालों को अत्यंत धैर्यपूर्वक भूनें, क्योंकि इस रेसिपी का यही एक मुख्य चरण है। Tawa chicken यानी कि तवे पर अच्छी तरह भुने मसालों वाला चिकन। जब मसाला भुनकर थोड़ा गहरे रंग का दिखने लगे तो इसमें पीसे गए प्याज और टमाटर का मिश्रण सम्मिलित करते हैं।
सबको अच्छे से मिलाते हैं और आंच तेज कर देते हैं। हमें प्याज टमाटर के मिश्रण को अच्छी तरह भूनना है ताकि इसमें उपस्थित अतिरिक्त रस सूख जाए। तीन से चार मिनट तेज आंच पर भूनने के उपरांत आंच मध्यम कर देते हैं और इसे भूनते रहते हैं और करछी भी चलाते रहते हैं। ये देखिए, इसमें से अतिरिक्त रस सूख चुका है और सारी सामग्री ने गाढ़ी सूखी तरी का रूप ले लिया है और इसका रंग भी गहरा दिख रहा है। अब एक छोटा चम्मच Kasoori Methi को हथेलियों के बीच रगड़कर सम्मिलित कर देते हैं। पुनः अच्छे से मिलाकर दो मिनट और भून लेते हैं। हमारा चिकन एवं उसका मसाला अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें एक कप chicken stock अथवा साधारण पानी सम्मिलित करते हैं। chicken stock से तात्पर्य मुर्ग एवं उसकी हड्डियों को उबालकर प्राप्त पानी से है, जिससे कि आपके व्यंजन का स्वाद अत्यंत बढ़ जाता है। सबको अच्छे से मिला देते हैं। वैसे तो हमारा चिकन लगभग पक ही चुका है, पर अब धीमी आंच पर इसे पाँच से सात मिनट और पकाते हैं, ताकि मन में कोई शंका न रहे। हमारा Tawa chicken पककर तैयार है। इस पर थोड़ी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्तियां सम्मिलित करते हैं और गैस बर्नर बंद कर देते हैं। आपसे आग्रह है कि एक बार Tawa chicken इस विधि से अवश्य बनाएं और अपना अनुभव हमसे एवं अन्य दर्शकों से साझा करें। घर पर आसानी से बनने वाला यह अत्यंत सरल, सुलभ एवं स्वादिष्ट व्यंजन है। चलिए इसे गर्मा-गर्म परोसते हैं। इसका आनंद आप अपनी पसंद की रोटियों से उठाएं, अपनों के साथ। यदि आपको यह प्रस्तुति पसंद आई हो तो कृपया इसे अपनों के समक्ष साझा करें। धन्यवाद।